Hello guys, welcome to Auto Sonic. Please subscribe our channel and press the bell icon. Hi guys, तो आज हम बात करने वाले हैं Maruti Suzuki Celerio facelift 2021 version के बारे में। आगे की तरफ से हम बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी सुंदर हेडलाइट्स का शेप दिया गया है। हेलोजन लाइट्स रहने वाली है, येलो कलर का लाइट थ्रो करेगी। फॉग लैंप्स आपको VXI variant में देखने को मिल जाते हैं। आगे की तरफ क्रोम की पूरी स्ट्रिप जा रही है ग्रिल पे, जो काफ़ी ज़्यादा लुक को एनहेंस कर रही है और गाड़ी पे काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रही है। नीचे की तरफ नंबर प्लेट की स्पेस और उससे नीचे एयर इनटेक की जगह, जो पूरा ओवरऑल फ्रंट से लुक है गाड़ी का वो काफ़ी ज़्यादा चेंज है पहले वाली सिलेरियो से और काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, थोड़ी मस्कुलर टाइप सी लग रही है। ग्लिस्टनिंग ग्रे जो है आज हमारे पास कलर रहने वाला है सिलेरियो में। टोटल 6 कलर आते हैं। टायर साइज़ की बात करें 165/70 R14 का आपको व्हील कैप के साथ साइज़ देखने को मिल जाता है। टॉप मॉडल में आपको R15 का टायर साइज़ देखने को मिलता है। ORVMs पे इंडिकेटर नहीं दिए गए हैं VXI variant में, फ्रंट फेंडर पे दिए गए हैं, आप देख सकते हैं वीडियो में। 3695 mm की लेंथ, 1655 mm की विड्थ, 1555 mm की इस गाड़ी की हाइट और 2435 mm का व्हील बेस रहने वाला है। 32 लीटर का फ्यूल टैंक रहेगा गाड़ी में। पीछे से लुक की बात करें तो नीचे की तरफ रिफ्लेक्टर और उसके साइड में पार्किंग सेंसर देखने को मिलते हैं दो। पीछे भी हेलोजन लाइट्स देखने को मिलती है आपको सिलेरियो में। सिलेरियो की बैजिंग, सुजुकी की बैजिंग और उसके नीचे ट्रंक ओपनर देखने को मिलता है। बूट स्पेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इस गाड़ी में, मैं कहना चाहूँगा काफ़ी ज़्यादा गहराई में है, तो काफ़ी ज़्यादा सामान भी आ जाता है। 60-40 स्प्लिट है। 313 लीटर का बूट स्पेस आपको देखने को मिलता है और नीचे ही इसके आपको स्पेयर टायर देखने को मिलता है जो कि सेम साइज R14 का रहने वाला है। Celerio ZXi top variant manual की वीडियो हमने अपने चैनल पर डाल रखी है, आप उसे भी चेकआउट करना, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो वो है। कीलेस एंट्री का फीचर कोई भी आपको VXI variant में देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे रिफ्लेक्टर और साथ में सेंसर। पीछे की टेल लैंप्स का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा सुंदर कर दिया गया है, पहले वाली सिलेरियो के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगने लग गई है अब गाड़ी। सिल्वर, ब्लू, वाइट, ब्राउन और रेड कलर में आपको गाड़ी देखने को मिल जाती है, ऑप्शंस आपके पास। बस यह है इस गाड़ी के फ्रंट के वाइपर। 1000 सीसी के इंजन के साथ ये गाड़ी आने वाली है जो प्रोड्यूस करेगा 65 bhp की power, 89 newton metre of torque. 3 cylinder engine है। अंदर ड्राइवर साइड डोर से हम शुरुआत करें तो फुल ब्लैक थीम में इंटीरियर आने वाला है। डोर हैंडल क्रोम में देखने को मिलेगा। डोर पर स्टोरेज स्पेस की बात करूँ तो 1 लीटर की बोतल और थोड़ा बहुत स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा। इस साइड आपको ORVMs के कंट्रोल, फॉग लाइट का बटन देखने को मिलता है और कीलेस एंट्री नहीं है तो पुश स्टार्ट बटन भी नहीं आता VXI variant में। डोर को क्लोज करा तो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी साउंड आई थी। गाड़ी में सेफ्टी फीचर्स की बात करूं, ABS, EBD, central locking, power door lock, child safety, 2 airbag, day night RVM, seat belt warning, door ajar, engine immobiliser, crash sensor, pre tensioner, force limiter के साथ आने वाले हैं।
VXI variant में कोई भी म्यूजिक सिस्टम और स्पीकर आपको देखने को नहीं मिलता है। पावर विंडोज़ के कंट्रोल फ्रंट से दिए गए हैं, डोर पे नहीं आते हैं। डोर लॉक अनलॉक का बटन भी आपको फ्रंट में देखने को मिलता है। इंटीरियर पूरा ही ब्लैक थीम में रखा गया है। ग्लोव बॉक्स में अच्छी खासी स्पेस देखने को मिलती है। प्राइसिंग की बात करूँ तो 6 लाख ऑनवर्ड जो है इस गाड़ी का VXI variant का एक शोरूम प्राइस शुरू हो जाता है। AC के कंट्रोल है यहाँ पे, उसके नीचे 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है, कुछ स्टोरेज स्पेस है ग्लास होल्डर के साथ। और ये है इस गाड़ी का 5 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, AMT रहने वाला है। पेट्रोल में ही अवेलेबल है अभी ये गाड़ी बस, कोई CNG का ऑप्शन अभी कंपनी की तरफ से इस न्यू 2021 फेसलिफ्ट मॉडल में देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे हैंड ब्रेक आ जाता है। स्पीडोमीटर भी फुली एनालॉग आने वाला है गाड़ी के अंदर। एक छोटी स्क्रीन आएगी जो आपको distance to empty, fuel, kilometre range ये सब शो कर देगी। स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट में आपको खाली टिल्ट ही देखने को मिलता है। स्टीयरिंग व्हील आप खाली इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। चलिए फ्रंट से तो बात हो गई गाड़ी की। सीट मैंने अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। अब चलिए पीछे चलते हैं और पीछे की तरफ आपको स्पेस शो करता हूँ गाड़ी में कितना कुछ मिलता है और क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं बैक सीट में celerio 2021 फेसलिफ्ट के अंदर। तो पीछे के डोर ओपन करते ही अंदर की तरफ आपको फिर से ब्लैक इंटीरियर थीम देखने को मिलता है। ये डिस्प्ले कार है तो इसमें पहले से ही कंपनी ने जो है वाइट क्रीम इंटीरियर कर रखा है गाड़ी का। सीट कवर्स का एसेसरीज का पार्ट रहने वाले है ये सीट कवर। पीछे की तरफ आपको पावर विंडोज बीच में देखने को मिलती है। डोर पे कोई भी कंट्रोल नहीं है विंडोज का। VXI variant का कुछ डैशबोर्ड का ऐसा लुक आता है पीछे से। सामने ब्लू कलर का टॉप मॉडल खड़ा है, उसकी वीडियो हमारे चैनल पे है, जाके देखिए। कोई भी क्वेश्चन हो आपका किसी भी कार से रिलेटेड या सिलेरियो से रिलेटेड, आप हमसे पूछिए, उसका जवाब हम आपको देंगे, क्योंकि हम आपके लिए ही वीडियो बनाते हैं, आपकी नॉलेज के लिए। इससे आपको गाड़ी लेने में आसानी हो। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मोटिवेशन मिलेगी। पीछे वाले डोर पे भी आपको 1 लीटर की बोतल होल्डर देखने को मिलता है और कुछ स्टोरेज स्पेस देखने को मिल जाती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। Thank you.